सत शिरिया काल सार्यानु जी, स्वागते तो आड़ा मेरे चैनल विलिज कुकिंग रोटीन देविच जी आज जैसी आलुआ तो एहो जे डिश बना के त्यार करांगे, जिसनों खागे तुसी कहोगे कि मज़ा आगया एह डिश बड़ेयां आते बच्चेयां सार्यानु बहुत ही पसंदावेगी तुसी एडिश जै किसे महमाना नु बना के खुआओगे ता उता डिबार बार तरीफ करनगे क्योंकि एडिश बन दी ही एन्नी स्वाद है रेस्पी शुरू करन तो पहला जेकर तुसी मेरे चैनल नु सस्क्राइब नहीं कित्ता है ते हुने जाके मेरे चैनल नु सस्क्राइब कर लो जी आते बेल आइकन नु प्रेस कर लेओ ताकि ता नु मेरी ओन वाली हर वीडियो दा नोटिफिकेशन मिलदा रवे चलिए आज दी आसी रेस्पी शुरू कर लेंदे यां आज जासी बना वांगे चिली पटैटो जो कि तुसी बहुत ही असानी दे नलकार देविच बना के त्यार कर सकते यां आते खाणे नू भी ये बहुत ही टेस्टी हुंदा है जिनना सोना ये देखनों लग रहा उस तो कीते वा देखाने नू स्वाद होवेगा चलिए शुरू कर देया अपना चिली पटैटो बनाना सबतो पहला असी इत्थे सारिया सबजिया नू चंगी तरदिनाल कट कर लिया है असी इत्थे दो शिमला मिर्चा नू चौर्स कट करके लिया है एक टोमाटर नू भी चौर्स कट करके लिया है आठ दस कलिया असी लसंदिया नू मैश करके लिया है एक प्याज नू असी चौर्स शेप देविच कट के लिया है पांच शे असी इत्थे कच्चे आलू ले हन एडिश असी कच्चे आलू तो ही त्यार करांगे सबतो पहला असी आलू नू छोटे छोटे टुकड़ें दे विचे कट लमांगे जिस तरह असी फ्रेंच फ्राइस बना के त्यार कर दे हैं जिस तरह असी फ्रेंच फ्राइस बना दे हैं होन असी अपने त्यार किते सारे आलू नू इक प्लेट दे विचे कड लेंदे हैं इना आलू नू असी तो होंदे ले एक बाउल दे विचे पानी लेंदे हैं अते हे शारे आलूवानों चंगी तरम नाल इसपानी दे वीच तोलवांगे। क्योंकि आलूवान दे वीच श्ि्टार्च हन्दा है, इसलिए इननुह तोन बहुत ज्युर्पी है। आलूवानों चंगी तरम नाल तो बाद आस इस नुह कैले अध़ लेंगे। उस्तो बाद असी इना आलुआ दे विच दो चम्मच कॉन फ्लार एड़ कर दुआंगे स्वाधन सार नमक एड़ करांगे थोड़े जे रैड़िचली पौडर एड़ करांगे रैड़िचली पौडर पौण दे नाल साधे आलुआ दे उपर कोटिंग बहुत ही वधिया हुंदी है कॉन फ्लार पौण तो बाद असी आलुआ नो चंगी तरह दे नाल मिक्स कर लँआंगे तांकि आलुआ दे उपर कॉन फ्लार दी कोटिंग चंगी तरह देनाल हो जवे तूसरी तरफ असी तेल नू चंगी तरह देनाल गरम कर लिया है हुन असी तेल दे विच आपने आलू पाद वांगे अते इना नू फ्राई कर लुआंगे असी इत्थे आलू आनू मीडियम आच दे उते ही फ्राई करांगे तां ही ये क्रिस्पी बन के त्यार होंगे चेदो साथे आलू एक साइट तो हलके जे फ्राई होगे असी ना नू पाल्ट के दूसरी साइट तो इस फ्राई कर लुआंगे एक सानू आलु आनू फ्राई कर दे हो ये 5 minute हो गया आथे आलु साड़े बहुत वध्य त्रिके नल फ्राई हो गया होनसी आलु आनू एक पलेट दे विच कडल लआंगे मीडियम आच दे उते आलुआ नू फ्राइ करन दे नाल साधे आलु बहुत क्रिस्पी बन के त्यार हुंदे हन अते सौफ्ट नहीं हुंदे असी सारे फ्राइ किते आलुआ नू एक प्लेट दे विच कड लेया है हुन असी चिली प्टैटो बनाने दे ले एक कडाई दे विच एक बड़ा चमच सरोय तेल पालवांगे उस्तो बाद असी एदे विच एक चमच लसन जो की असी मैश करके लेया है उसनू पाके थोड़ा जया पून लवांगे लसन पाउन दे नाल साड़े इस डिश दे विच बहुत ही वद्या टेस्ट आंदा है असी असी लसन नू हलका जया पून लेया है हुन असी एदे विच एड कर दमांगे चौर्स कटे होई प्याज, टोमाटर अते शिमला मिर्चा असी अपनिया सबजिया नू तेज फ्लेम दे उपर ही हलका जया पकावांगे सारिया सबजिया नू सी चंगी तरन दे नाल मिक्स कर लवांगे असी इना सबजिया नू हलका हलका ही पका के त्यार करांगे इत्थे साधियां सबजियां नपकॉंदे हुए दो कमिंट हो गया हुन आसी एदे विच एड़ करांगे दो चम्मच रेड़ चिली सॉस एक चम्मच आसी ग्रीन चिली सॉस एड़ करांगे दो चम्मच ही आसी सोया सॉस एड़ करांगे दो चमच ही यसी टोमाटो केचप आड़ करांगे एक चमच यसी निम्बुदा रास आड़ करांगे तो हाटे कॉल अगर वाइट विनिगर हुए तो तुसी ओ भी पास सक देआ तुसी सारियां सॉसस अपने मन पसंद पास सक देआ जी हो जात आड़ा टेस्ट होवे तुसी उस अकोर्डिंग सौसस एड़ कर सकते हैं सारियां सौसिस पौन तो बाद आसी चंगी तरह दिनाल मिक्स कर लुआंगे अते सारियां सौसिस नूँ भी हलका जिया पका लुआंगे एथे साडियां सौसिस हलकियां जियां पाक गईयां हुना सी एदे विच एड़ करांगे स्वादन सार नमक नमक असी थोड़ा जिया ही एड़ करांगे एक चम्मच असी चीन्नी एड़ करांगे चम्चे दा चोथा हिस्सा असी जीरा पोडर एड़ करांगे इना सारियां चीज़ानू पॉन्तो बाद असी फिर दबारा मिक्स कर लवांगे इत्थे सानू सौसिस नू पकौन दे होए तिन कमिन्ट हो गया हुन असी एदे विच एड़ कर दमांगे फ्राई किते होए अलू अलू पॉन तो बाद असी फेर तुबारा अपनी आ सौसिस दे विच आलूआ नो मिक्स कर दुमांगे असी इत्थे गैस दी फ्लेम लो रखांगे लो फ्लेम दे उपर ही आलूआ नो असी सारिया सब्जियां दे विच मिक्स करांगे असी इत्थे ड्राई चिली पटैटो बना के त्यार किता है अगर तुसी ग्रेवी वाला बनोना चाहोता एदे विच दो चमच कॉन फ्लार तीन चार चमच पानी दे पाके ग्रेवी वाला भी बना सकते हैं पर असी इत्थे सुक्का ही बना के त्यार किता है एथे सानो चिली पटेटो नो पकॉन दे होए दो कमिंट हो गया हुन असी दुवारा फेर मिक्स कर लें देया साड़ा चिली पटेटो बन के त्यार हो गया तुसी देख सकते हैं कि किन्ना सोना देखा नो लग रहा है जिस तरह दा आसी चिली पटेटो रेस्टोरंट विच जाके खंदेया से मोसे तरद बन के त्यार होया है आसी इसनों बहुत ही असानी दिनलकार दे विच बना के त्यार कर लिया है अते बहुत ही काट समान दे विचे बहुत बदिया बन के त्यार हो गया है तुसी देख सकते हैं कि एक इन्ना वदिया बन के त्यार होया है उमीद कर दियां कि आज दी मेरी ये चिली पोटेटो बनाओं धी रेस्पी ता नू जरूर पसंद आई होगी तक दिली सार्या नू प्यार परीसत शिर्यकाल जी